आप सभी लोग देखते होंगे कि हमारे देश में हर साल जब भी बरसात होती है तो बाढ़ की समस्या कई राज्यों में आपको देखने को मिलती है। अब असम को ही ले लीजिए, आप लोग देखते होंगे कि असम में हर साल बाढ़ आती है और बहुत सारे लोग इस बाढ़ से प्रभावित भी होते हैं। तो इस बाढ़ के कारण क्या है, बाढ़ का मतलब क्या होता है, इन सब पर हम लोग बात करने वाले हैं। और इसमें आप देखिए कि मानव जनित कारण भी कुछ हमारी भी हिस्सेदारी है बाढ़ बाढ़ को लाने में, कुछ प्राकृतिक कारण हैं उन पर भी बात करेंगे और इनके प्रभाव क्या पड़ते हैं उन पर भी बात करेंगे और इस बाढ़ को रोकने के उपाय क्या हो सकते हैं उसे भी आप लोग इस क्लास में जान पाएंगे। देखिए आप लोग, और आप देखिए कि ब्रह्मपुत्र नदी से खासकर आप देखिए असम वाले हिस्से में बाढ़ आती है और आप देखिए तिब्बत से निकलती है, कहाँ से, और ये तिब्बत, भारत और बांग्लादेश से होकर बहती है। और ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र नदी के अगर हम लोग उद्गम की बात करें ना, तो हिमालय के उत्तर में तिब्बत के पुरंग जिले में स्थित जो मानसरोवर झील देखते हैं ना आप लोग, यहाँ से निकलती है और इसे याल लोड लुड त्रश डेम्पो कहा जाता है यहाँ। और तिब्बत में बहते हुए ये नदी भारत के अरुणाचल प्रदेश, देखिए यहाँ से आप लोग देखेंगे भारत में प्रवेश करती है अरुणाचल प्रदेश से। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो ईटानगर इसकी राजधानी है। और अरुणाचल प्रदेश के बारे में जान लीजिए, जब भी किसी भी राज्य की बात होती है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग जरूर रखा करिएगा। और देखिए भूटान से इसकी सीमा लगती है, आप देखेंगे चाइना से भी इसकी सीमा लगती है और इसकी सीमा म्यांमार से भी लगती है। वहीं राज्यों में देखें तो आप देखेंगे कि इसकी सीमा असम से लगती है और नागालैंड से लगती है। यहाँ आप देखेंगे विधानसभा में आपको साठ सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें देखने को मिलेगी। और अरुणाचल प्रदेश से फिर आप देखेंगे असम में आती है ब्रह्मपुत्र नदी और इस तरह से आपकी बहती है। यहीं असम के बारे में जान लीजिए, किसके बारे में, असम के बारे में। और इससे आप देखिए असम सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है। क्या असम सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है? इसकी राजधानी आप देखेंगे दिसपुर है। इसकी सीमा आप देखेंगे पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश से लगती है। वहीं अगर हम लोग इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो बांग्लादेश से लगती है, भूटान से लगती है। इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। और आप देखेंगे विधानसभा में एक सौ छब्बीस सीटें हैं, राज्यसभा में सात सीटें हैं, यहाँ लोकसभा में चौदह सीटें आपको देखने को मिलेगी असम में।
तो इस तरह से आप देखेंगे आपकी ब्रह्मपुत्र यहाँ से आती है और यहाँ से आप देखिए बांग्लादेश से आपको देखने को मिलेगा। और map में अगर आप लोग देखें तो बांग्लादेश से पश्चिम बंगाल की सीमा लगती है, असम की सीमा मेघालय की और त्रिपुरा की और मिजोरम की। और ये बांग्लादेश वही है जो आप देखेंगे 1971 में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था ना, उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, उस समय आज़ाद हुआ था ये 1971 में। तो इसके बारे में याद रखिएगा। और यहाँ से बहते हुए आप देखेंगे और आपकी बांग्लादेश में प्रवेश करती है और इसे जमुना कहा जाता है वहाँ। और पद्मा गंगा से संगम के बाद इसकी संयुक्त धारा को आप लोग मेघना के नाम से जानते हैं और जो कि सुंदर डेल्टा का निर्माण करते हुए बंगाल की खाड़ी में यहाँ मिल जाती है। तो ये तो हो गई किसकी, ब्रह्मपुत्र नदी की कहानी। और इसकी सहायक नदियों की बात करें तो याद रखिए बाएं ओर से इसमें दिबांग नदी, लोहित नदी और धनसिरी नदी, कोलंग नदी मिलती है। वहीं दाएं ओर से देखें तो कामेंग नदी, मानस नदी, वीकी नदी, रेडक नदी, जलंदा नदी, तिस्ता नदी, सुबनसिरी नदी, ये सभी मिलती हैं। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप लोग देखें यहाँ तो आप लोगों को दिखाई भी दे रही होगी, इस तरह से यहाँ मिल जाती है आपकी बंगाल की खाड़ी में। चलिए अब हम लोग इस बाढ़ के बारे में बात करते हैं। देश के उत्तर पूर्वी भाग में बहने वाली ब्रह्मपुत्र घाटी में लगभग हर साल बाढ़ आती है और जो अपने पीछे मौत और तबाही की एक कहानी छोड़कर जाती है। ये हर साल की कहानी है। और इस वर्ष मानसून के आगमन से पहले ही असम में लगातार जारी वर्षा ने अपना कहर बरपाया और जिससे असम का अधिकांश भाग जलमग्न हो गया और फसलें नष्ट हो गई और लाखों लोग विस्थापन के शिकार हुए। यानी कि आप देखिए लाखों लोग इससे प्रभावित हुए। ब्रह्मपुत्र काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के लिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि यह एक तरफ से ब्रह्मपुत्र नदी से घिरा हुआ है। हाल के वर्षों में बाढ़ के कारण तबाही के स्तर में व्यापक बढ़ोतरी देखी गई है। और इस पर, परिदृश्य में प्रासंगिक है कि असम में हर साल बाढ़ की स्थिति और इसके पीछे के कारकों के बारे में बात की जानी चाहिए। बाढ़ की बात करें तो आप देखेंगे कि जब अति प्रवाह जो आमतौर पर शुष्क रहते स्थल क्षेत्र को जलमग्न कर देती है उसे आप लोग बाढ़ कह देते हैं। एक साधारण शब्दों में आप लोग बाढ़ की परिभाषा समझिए। आप देखिए कि जहां पानी भर जाता है और नदी से आप देखते हैं कि आसपास के क्षेत्र को आप लोग कह देते हैं बाढ़ आ गई, बाढ़ आ गई, तो उसी को तो बाढ़ कहते हैं। बहते पानी के अर्थ में ज्वार के प्रवाह के लिए भी बाढ़ शब्द का प्रयोग किया जा सकता है। बाढ़ तीन, तीन तरह की होती है सामान्यतः। एक फ्लैश फ्लड यानी कि अचानक आई बाढ़, तीव्र और व्यापक वर्षा के कारण ये आती है। नदी की बाढ़, जब लगातार बारिश या बर्फ पिघलने से नदी में जल की मात्रा उसकी क्षमता से अधिक हो जाती है तो बाढ़ आ जाती है। अब आप देखिए जितना पानी उस नदी से बहता है उससे अगर अधिक पानी आने लगे तो आसपास के क्षेत्रों में वो फैलेगा तो बाढ़ आएगी। तटीय बाढ़, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों और सुनामी से संबंध तूफानों के कारण भी तटीय बाढ़ आती है। और तट वाले क्षेत्रों में आपने देखा होगा आप देखिए गुजरात के क्षेत्र में आप चले जाइए, उड़ीसा के क्षेत्र में आप लोग चले जाइए, यानी कि इन क्षेत्रों की बात हो रही है। किन क्षेत्रों की बात हो रही है? इन क्षेत्रों की बात हो रही है, ठीक है, यहाँ तो इनकी भी बात हो रही है। और वर्ष उन्नीस से सन 2017 के बीच दुनिया भर में दो बिलियन लोग बाढ़ की घटनाओं से प्रभावित हुए हैं। आप समझ सकते हैं कि एक बड़ी जनसंख्या होती है। अगर हम लोग असम में हर साल बाढ़ आने के प्रमुख कारण देखें कि किन कारणों से आती है, तो आप देखेंगे इसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है ब्रह्मपुत्र नदी। असम हिमालय की तलहटी में स्थित है और यह ब्रह्मपुत्र और बराक नामक दो नदियाँ घाटियों की भूमि से निर्मित है। कौन? असम। विशाल ब्रह्मपुत्र नदी हिमालय से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में मिलने से पहले अरुणाचल प्रदेश से होकर भारत में प्रवेश करती है और यह असम में लगभग 650 किलोमीटर की दूरी तय करती है और इसकी औसत चौड़ाई 5.46 किलोमीटर है। और ये असम के बाढ़ मैदानों से ताड़े तिरछे आड़े तिरछे बहने वाली सबसे प्रमुख नदी है। और कैलाश श्रेणी उच्च उच्च ऊंचाई से बहकर आती हुई यह नदी असम ने निम्न ऊंचाई में अत्यधिक अवसाद तलछटी के लिए प्रवेश करती है और असम के मैदानी इलाकों में ढलान के समतल होते ही नदी के वेग में अचानक गिरावट आती है और बहाकर लाए गए अवसाद और अन्य मलबे नदी तल में जमा हो जाते हैं और इससे इसका जलस्तर बढ़ जाता है और आप देखेंगे कि बाढ़ का माहौल बन जाता है। ग्रीष्म काल में हिमनदों के पिघलने से मृदा का क्षरण अधिक होने से अवसादन बढ़ जाता है। आप देखिए अब नदी में मिट्टी जमा हो जाएगी तो उसका और आप देखिए कि एक तरह से आप समझ सकते हैं कि एक नहर को ही ले लीजिए, नहर की हर साल सफाई इसीलिए तो करवाई जाती है कि उसमें बराबर पानी निकलता रहे। मानसून की अगर भूमिका क्या रहती है, उत्तर पूर्व भारत में मानसून तीव्र होता है और राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अनुसार असम में जून जुलाई में अधिकतम वर्षा के साथ वार्षिक वर्षा औसतन आप देखेंगे 2900 मिलीमीटर होती है। और सबसे ज़्यादा आप लोग वर्षा देखते होंगे तो मेघालय में ही तो होती है, मासिन मासिन राम आप लोगों ने स्थान सुना होगा। असम के जल संसाधन मंत्रालय के अनुसार ब्रह्मपुत्र घाटी में वार्षिक वर्षा का पचासी परसेंट मानसून के महीनों के दौरान घटित होता है। इसके अलावा घाटी में अप्रैल और मई माह में आंधी तूफान की गतिविधियों के कारण अच्छी मात्रा में वर्षा होती है, जो जून माह में भारी बारिश के दौरान बाढ़ का कारण बनती है, क्योंकि मृदा पहले से ही एक तरह से संतृप्त होती है। नदी तट में कटाव, ये भी कारण है बाढ़ को आने में। सहायक नदियों के साथ बहती हुई अवसाद युक्त नदियाँ अपने तटों से मृदा और तलछट साथ लिए आगे बढ़ती हैं और मृदा के इस कटाव के साथ नदियों का विस्तार होता जाता है, क्योंकि इसे अधिक क्षेत्र प्राप्त होता है और इसके परिणाम स्वरूप बाढ़ आती है और नदियों की तटवर्ती भूमि का यह कटाव असम के लिए एक गंभीर समस्या बनकर उभरा है। आपके क्षेत्र में कोई नदी बहती होगी तो आप लोग भी देखते होंगे कि वो आप देखिए पहले छोटे हिस्से में बहती थी और आप देखिए फिर वो बढ़ती जाती है क्योंकि आसपास की मिट्टी को काटते रहता है पानी।
और फिर आप देखें कि ग्राम भूमि का बह जाना लोगों के आंतरिक विस्थापन का एक प्रमुख कारण है। असम में कुछ स्थानों पर तटों के कटाव के कारण ब्रह्मपुत्र की चौड़ाई 15 किलोमीटर तक बढ़ गई। अब आप देखिए आसपास जो गांव बसे होंगे वो तो प्रभावित होंगे ही उससे, तो ये भी देखा जाता है। क्या देखा जाता है? ये भी देखा जाता है। देखिए जल स्तर भी बढ़ रहा है, 1912 से 1928 तक देख लीजिए, फिर उन्नीस से 75 तक, सन 2006 से अब देखिए, तो ये भी एक कारण बना हुआ है। अब मानव हस्तक्षेप, मानव हस्तक्षेप भी एक कारण है इसमें बाढ़ के रूप में। तटबंधों का निर्माण, आप देखें कि किसी नदी के मार्ग को नियंत्रित करने के लिए तटबंधों का निर्माण किया जाता है। हालांकि यह समाधान असम में समय के साथ एक अतिरिक्त चुनौती के रूप में विकसित हुआ है। असम में बाढ़ को नियंत्रित करने के लिए सबसे पहले 1960 के दशक में तटबंधों का निर्माण शुरू हुआ था कि इस पानी को एक तरह से रोका जा सके। छह दशक बाद इसमें इनमें से अधिकांश तटबंध या तो या तो अब उपयोगी नहीं रह गए हैं या अत्यंत जीर्ण स्थिति में, बुरी स्थिति में है। इनमें से कई को नदी अपने साथ बहाकर ले गई। हर साल मानसून के बाद बाढ़ के आते ही नदी का जल इन बाधाओं को तोड़ देता है और घरों स्थलों में जल भर जाता है। पिछले छह दशक में असम में क्रमिक सरकारों ने तटबंधों के निर्माण पर लगभग तीस हजार करोड़ रुपए खर्च किए। कितने? तीस हजार करोड़। अपने अपने इलाके से जल निकालने के लिए लोग तटबंधों के को काट भी देते हैं। और इसी इसे ऐसी ही एक घटना हाल में सिलचर की माहेश बील में देखने को मिली है, जहां लोगों ने बैथु कंडी में तटबंध को काट दिया ताकि अतिरिक्त जल बराक नदी की ओर बहकर सके, जो मणिपुर से बहकर आती हुई असम में प्रवेश करती है, फिर विसर्प बनाती हुई बांग्लादेश में बढ़ती है। और सिलचर क्षेत्र में बाढ़ का एक प्रमुख कारण इसी ही माना जा रहा है। अब आप देखें कि पानी का बहाव बढ़ जाएगा और बाढ़ आना स्वाभाविक सी बात रहती है। तटबंधों के कारण नदी के किनारे अतिक्रमण की स्थिति बनी है और जहां अधिकाधिक लोग नदी के निकट घर और प्रतिष्ठान स्थापित कर रहे हैं। और आपको एक और बात बता दूं कि देखिए जब पानी का इस तरह के तटबंध बनाकर रोक दिया जाता है तो लोग नदियों के किनारे बसना पसंद करते हैं। वहाँ आप देखिए उपजाऊ जमीन रहती है, पानी की व्यवस्था रहती है। तो आप देखिए बाद में ये तटबंध टूट जाए या लोग खोल दें तो वही लोग आप देखिए बाढ़ से प्रभावित हो जाते हैं। जनसंख्या की तीव्र वृद्धि, राज्य में जनसंख्या की तीव्र वृद्धि ने राज्य की पारिस्थितिकी पर दबाव बढ़ाया है। भारत की भी देखिए आप लोग जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है। ब्रह्मपुत्र बोर्ड की एक रिपोर्ट के अनुसार ब्रह्मपुत्र घाटी की जनसंख्या घनत्व असम के मैदानी इलाकों में वर्ष 1940-41 में 9 से 29 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से बढ़कर 2011 की जनगणना में तीन सौ अंठानवे प्रति वर्ग किलोमीटर तक पहुँच गया है। आप देखिए कितनी तेजी से बढ़ोतरी हुई है। जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत स्थापित यह बोर्ड ब्रह्मपुत्र बोर्ड ब्रह्मपुत्र और बराक घाटी की निगरानी करता है और ब्रह्मपुत्र घाटी के अंतर्गत आने वाले राज्यों को कवर भी करता है। कुछ अन्य कारक देख लीजिए, वनों की कटाई, पहाड़ की कटाई, अतिक्रमण, आर्द्रभूमि के विनाश जैसे अन्य मानवजनित कारणों से भी बाढ़ की स्थिति को और बदतर किया गया है। यानी कि जो बाढ़ में आप देखिए कि और एक तरह से योगदान दे दिया है लोगों ने। जलवायु परिवर्तन भी, और वैसे भी आप देख रहे हैं कि जलवायु का तो पूरी दुनिया पर प्रभाव पड़ रहा है जलवायु परिवर्तन का। राज्य सरकार की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि अत्यधिक वर्षा की घटनाओं में 38% की वृद्धि हुई है और होगी, और बढ़ते तापमान के कारण ग्लेशियरों के पिघ-, के पिघलने के साथ ही मानसून के दौरान लगातार कम या सामान्य वर्षा की जगह भारी वर्षा का अर्थ होगा। हिमालय की नदियाँ असम में प्रवेश करने से पहले ही अत्यधिक जल और अवसाद लेकर आ रही होंगी, और जहाँ छोटी नदियाँ लगातार वर्षा के कारण बढ़ बाढ़ की स्थिति उत्पन्न करती हैं, और इससे निचले इलाकों में बार-बार फ्लैड, फ्लैश की, फ्लैश फ्लड की आने की संभावना बढ़ जाती है। जो बर्फ के रूप में आप देखिए पानी जमा हुआ है वो भी तो पिघलेगा, तो वो भी तो पानी के रूप में आएगा नदियों में। अन्य कारकों में अगर आप लोग देखें, राज्य में अपवाह तंत्र का अभाव, अनियोजित शहरी विकास, बांधों, जल परियोजना और सिंचाई परियोजना आदि का निर्माण भी इनके कारण है। और बाढ़ असम को किस प्रकार प्रतिकूल रूप से प्रभावित करती है, तो सबसे पहले आप लोग काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को देख लीजिए। एक आधिकारिक वक्तव्य में कहा गया है कि ब्रह्मपुत्र के खतरे के निशान से ऊपर बहने से काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान का 15% से अधिक हिस्सा जलमग्न हो गया है और राष्ट्रीय उद्यान में आई बाढ़ से इस साल अब तक में एक तेंदुए सहित कम से कम 5 अन्य वन्य जीवों की मौत हो चुकी है। अब आप देखिए कि हमारे अगर आवासों में पानी जाता है तो हमें भी तो प्रभावित होते हैं हम लोग। उसी तरह आप देखिए जानवरों के जो वहाँ रह रहे हैं उनके क्षेत्र में भी प्रवेश करेगा पानी तो वो भी प्रभावित होंगे। हालाँकि अधिक जल को उद्यान के लिए लाभप्रद माना जाता है। कैसे? काजीरंगा के जल निकायों के संभरण और इसके भू दृश्य को बनाए रखने में मदद करता है, मछली के प्रजनन स्थल के रूप में कार्य करता है और जलकुंभी जैसे अवांछित पौधों से छुटकारा पाने में भी मदद करता है। तो आप देखिए काजीरंगा के लिए फायदेमंद भी है कुछ बाढ़, लेकिन बार बार भारी बाढ़ से ने राष्ट्रीय उद्यान के लिए समस्याएँ उत्पन्न करना शुरू कर दी हैं। एन एच सैंतीस, जब बाढ़ का जल एक निश्चित स्तर पर पहुँच जाता है तो वन्य पशु कार्बी आंगलोंग पहाड़ियों की सुरक्षित उच्च स्थल भूमि की ओर बढ़, आगे बढ़ने लगते हैं, लेकिन इस क्रम में उन्हें राष्ट्र उद्यान से गुजरने, गुजरते एन एच थ्री को एन एच थ्री सेवन यानी कि सैंतीस को पार करना पड़ता है, जिससे वे सड़क दुर्घटनाओं के शिकार भी जानवर हो जाते हैं और उनकी भेद्यता की शिकारियों द्वारा भी लाभ उठाया जाता है। जब उस क्षेत्र में जाएँगे तो शिकारी भी तो बैठे रहेंगे, वो भी शिकार करेंगे। मानव वन्यजीव संघर्ष, बाढ़ में वन्यजीव ग्रामों की ओर भी आगे बढ़ते हैं, जिससे मानव वन्यजीव संघर्ष की स्थिति भी देखी जाती है।
अवसंरचना पर किस तरह से प्रभाव पड़ता है? रेल पटरियों पर जल भर जाने से रेल सेवा बाधित होती है। नौका परिवहन के अतिरिक्त परिवहन के सभी साधन बंद हो, हो गए और जहां कुछ गांव में नाव चालक आप देखेंगे 100 मीटर की दूरी के लिए 100 रुपये तक वसूल रहे हैं। मछली पकड़ने या नदी पार कराने जैसी उनकी आजीविका प्रभावित हुई है। वे इस प्रकार भरपाई का प्रयास भी कर रहे हैं। खाद्य पदार्थों पेयजल आसानी से उपलब्ध नहीं होते हैं। बाढ़ से सड़कों और पुलों का को गंभीर नुकसान पहुंचता है। बिजली स्टेशन प्राय नदियों के आसपास स्थित होते हैं क्योंकि उपकरण को ठंडा रखने के लिए वे नदी से पानी खींचते हैं और गर्म पानी को नदी में वापस पंप करते हैं, तो वो भी प्रभावित होते हैं। बाढ़ के कारण आप देखेंगे कई जिलों में बिजली आपूर्ति ठप हो गई है। आम जनजीवन पर किस तरह से प्रभाव पड़ता है इसे भी देख लीजिए। लगातार बारिश के कारण ब्रह्मपुत्र नदी के तटबंधों के टूटने से 5000 से अधिक ग्राम और फसल भूमि जलमग्न हो गए हैं। कछार, दीमा हसाओ, गोलपारा, हैलाकांडी, कामरूप, करीमगंज जिलों में भूस्खलन की घटनाओं से सामान्य जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। तो इस तरह से हम लोगों के अगर या इंसानों पर भी प्रभाव देखने को मिलता है। और बाढ़ का विनाश केवल मानव आबादी तक ही सीमित नहीं है, बल्कि अगर आप लोग ए एस डी एम ए की रिपोर्ट के अनुसार बाढ़ की मौजूदा लहर में लगभग आप देखेंगे साठ हजार पशु बह गए और लगभग आप देखेंगे सौ छत्तीस लाख प्रभावित हुए। तो पशुओं पर भी प्रभाव पड़ रहा है। भविष्य में बाढ़ की घटनाओं पर नियंत्रण के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं, इन्हें भी देख लीजिए। सूचना संचार, यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि अधिक विश्वसनीय जानकारी उपलब्ध कराई जाए ताकि पूर्व तैयारियों में सुधार किया जा सके और निवासियों को समय पर सतर्क किया जा सके। यानी कि अगर हमें पहले से ही मालूम चल जाए कि इस क्षेत्र में बाढ़ आने वाली है तो लोगों को वहाँ बता दिया जाए और वो लोग आप देखिए सो एक तरह से सुविधाजनक स्थिति से निकल सकें और आप देखिए कि अपनी सुविधा के हिसाब से पहुँच सकें कहीं अच्छी स्थिति में। और विशेषज्ञों ने सुझाव दिया है कि विश्वसनीय और द्रुत चेतावनी प्रणालियों के प्रभावी कार्यकरण के लिए इस भूभाग को अधिकांश संस्थागत और तकनीकी रूप से उन्नत प्रणालियों की आवश्यकता है। काजीरंगा की रक्षा, वन्यजीव गलियारों को सुरक्षित करने और चार कार्बी पहाड़ियों तक सुरक्षित मार्ग सुनिश्चित करने पर बल देने की जरूरत है। एक लैंडस्केप स्केल कंजर्वेशन दृष्टिकोण अपनाने की जरूरत की आवश्यकता है जो कार्बी आंगलोंग पहाड़ियों के महत्व को चिन्हित करे। बाढ़ के दौरान पशु शरण गाह के रूप में कार्बी आंगलोंग उच्च भूमि उद्यान की जीवन रेखा की भूमिका निभाती है। और जलदार या आप देखें जलद्वार या स्लूस गेट्स का निर्माण, ये क्या है? ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियों और बराक आदि न, अन्य नदियों पर स्लूप गेट का निर्माण किया जाना चाहिए। यह एक प्रभावी कदम साबित होगा। इस स्लूस गेट के वाल्व एक दिशा में सील करने के लिए डिजाइन किए गए हैं और आमतौर पर नदियों नहरों के में जल स्तर प्रवाह दर को नियंत्रित करने के लिए इनका उपयोग किया जाता है और उनका उपयोग अवशिष्ट जल उपचार संयंत्रों में भी किया जा जाता है। कुछ अन्य उपाय इसमें आप देखिए कि विभिन्न उपायों के प्रभावी कार्यान्वयन के लिए अध्ययन हेतु असम में एक आपदा प्रबंधन केंद्र की स्थापना की जानी चाहिए। और ये तो आप देखिए खासकर असम की बात हो गई। इस तरह से आप देखिए बिहार में भी बाढ़ आती है और बिहार में भी आप देखते हैं कि लाखों लोग एक तरह से प्रभावित होते हैं। तो कोई स्थायी समाधान होना चाहिए, सीधा सा कहने का मतलब ये है। आप देखिए हर साल अगर लोग प्रभावित हो रहे हैं तो उन्हें अच्छे स्थान पर बसने के लिए कहा जाना चाहिए कि हर साल आप देखिए इस तरह लोग पशुओं को एक तरह से नुकसान ना झेलना पड़े।